तो यहाँ मैंने गैस ऑन कर लिया है और फ्लेम मीडियम रखकर इस पर एक पैन रख दिया है। अब मैं इलायची लूँगी। ये इलायची मैंने ली है नोमैडिक एक्सपीरियंस से, ये बिल्कुल फ्रेश इलायची है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने ली है छोटी इलायची, जिसे हम हरी इलायची भी कहते हैं। तो मैं इसको पूरा छिलके समेत यूज़ करूँगी। इसके छिलके और दाने आपको अलग करने की ज़रूरत नहीं है, पूरी एज इट इज़ ये यूज़ होगी और कोई वेस्टेज हम नहीं करेंगे। तो पैन में हम ये इलायची डाल देंगे और मैं और भी थोड़ी सी इलायची ले लूँगी। ये लगभग एक छोटी कटोरी जितनी इलायची मैंने ली है, आपको जितना पाउडर बनाना है आप उस हिसाब से ले सकते हैं। अब इसको हम मीडियम फ्लेम पे लगभग सात आठ मिनट ड्राई रोस्ट करेंगे। इसको हमें बहुत ज़्यादा भूनना, बिल्कुल ब्राउन या काला नहीं करना है बिल्कुल भी, सिर्फ हल्का सा भूनना है। और आप देखेंगे कि जो भुनी हुई इलायची का कलर है एज़ कंपेयर टू फ्रेश इलायची, वो हल्का सा लाइट होने लगेगा और कहीं-कहीं हल्के से ब्राउन स्पॉट्स भी आ जाएंगे। बस तब तक हमें इसे भूनना है, बहुत ब्राउन नहीं करना है। और इसको ढककर ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ मैंने इलायची को ठंडा कर लिया है, एक छोटी प्लेट में निकाल लिया था। और आप देखेंगे ये अच्छे से भुनी हुई है, बहुत ज़्यादा कुक नहीं हुई है, हल्की सी भुनी है, जिससे कि बाहर का जो सरफेस है वो अच्छा कड़क हो गया है, क्रिस्प हो गया है। तो अब इसे मैं ग्राइंडर जार में डाल लूँगी। ग्राइंडर जार जनरली वो जार होता है जो आपके मिक्सर के साथ सबसे छोटे साइज़ का जार हो जनरली। और अब इसे हम अच्छे से ग्राइंड करेंगे। भुनी इलायची है इसलिए पूरी की पूरी हमारी अच्छी सी एक फाइन पाउडर में कन्वर्ट हो जाएगी ये इलायची। तो ये देखिए, हमने कोई भी इसका बाहर का छिलका कुछ भी वेस्ट नहीं किया है, पूरी साबुत इलायची हमने यूज़ करी है। और ये देखिए, इसमें से धुआं भी निकल रहा है बिकॉज हमने ड्राई ग्राइंडिंग करी है। और ये बिल्कुल फाइन पाउडर बनके हमारा तैयार है। ये इतना फाइन है कि आपको छानने की भी इसको ज़रूरत नहीं है बेबीज़ के लिए। ये आप किसी भी डिश में फ्लेवर एनहेंस करने के लिए थोड़ा सा यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं इसे ट्रांसफ़र करूँगी एक clean and dry glass container में। याद रखिए, आपका कंटेनर बिल्कुल क्लीन और बिल्कुल ड्राई होना चाहिए, बिल्कुल उसमें पानी नहीं होना चाहिए। और उसके ऊपर मैं एयर टाइट लिड लगा दूंगी। अब ये मेरा पाउडर बिल्कुल तैयार है, क्योंकि मेरी इलायची फ्रेश थी तो मैन्युफैक्चरिंग डेट के हिसाब से मैं लगभग एक साल तक इस पाउडर को आराम से स्टोर कर सकती हूँ। और जब भी यूज़ करना हो इसे खोल के एक क्लीन एंड ड्राई स्पून का ही यूज़ करें और आप इसे यूज़ कर सकते हैं।